अरह मई 1974 ये वो तारीख और साल था जो इतिहास के पन्नों में तब दर्ज हुआ जब भारत ने राजस्थान के पोकरण में परमाणू परिक्षण कर दिया जो सफल रहा इस सफल परमाणू परिक्षण को नाम दिया गया स्माइलिंग बुद्धा इसके बाद दुनिया में भारत पहला ऐसा देश बन गया जिसने United Nations Security Council का सदस से ना होते हुए भी परमाणू परिक्षण करने का साहस किया आज 50 साल बाद कोईला, गैस, पन बिजली और पवन उर्जा के बाद परमाणू उर्जा भारत में बिजली का पांचवा सबसे बड़ा सुरोत बना हुआ है पर आज हम भारत में परमाणू उर्जा की ताकत को जिस मुकाम पर देखते हैं उसकी कलपना का श्रेय जाता है डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा को जिन्हें भारती ये परमाणू कारेक्रम के जनक के रूप में भी जाना जाता है डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा का जन्म 30 अक्टूबर 1909 को मुंबई में एक पारसी परिवार में हुआ था उनकी प्रारंभिक पढ़ाई मुंबई में हुई और बाद में वे इंग्लेंड चले गए जहां उन्होंने कैम्बरेज में इंजिनियरिंग की पढ़ाई पूरी की अध्यन के दावरान तेज बुद्ध के कारण उन्हें लगातार छात्र बृत्ती मिलती रही 1935 में उन्होंने पीएजडी की डिगरी हासिल की और इसी दावरान होमी जहांगीर भाभा को आईजेक न्यूटन फेलोशिप हासिल हुई हुमी जहांगीर भाभा को प्रसिद्ध वैज्ञानिक, नील्स बोर, चेम्स फ्रैंक और एन्रिको फार्मी के साथ काम करने का भी अवसर मिला था डॉक्टर हुमी जहांगीर भाभा ने कौस्मिक किरनों पर भी काम किया जो प्रित्वी की ओर आते हुए वायु मंडल में प्रवेश करती है कौस्मिक किरनों की छेत्र में अपनी उपलब्धियों की कारण भाभा विश्व विख्यात हो गये और अंतरास्ट्रिय वैज्ञानिक समुधाय में उन्हें सम्मान की दृष्टी से देखा जाने लगा दूसरे विश्वयुद्ध के प्रारंभ में वर्ष 1949 में होमी जहांगिर भाभा इंगलेंड से भारत आये और बैंगलरू के इंडियन स्कूल आफ साइंस से जुड़ गये और वर्ष 1940 तक उसी में रीडर पत्बन नुक्त रहे इस दोरान उन्होंने अपना शोध कार्य जारी रखा और अन्य युवा भारतिय विज्ञानिकों को भी अपना सहयोग दिया उस वक्त विक्सित देशों में निकलियर फिजिक्स के छेत्र में तेजी से शोध कार्य चल रहा था माना जा रहा था नुकलियर फिसीशन की मदद से परमाणू उर्जा प्राप्त की जा सकती है हलाकि कई वैज्ञानिक इससे संतुष्ट नहीं थे लेकिन डॉक्टर हुमी जहांगीर भाभा को विश्वास था उन्होंने 1945 में टाटा ट्रस्ट से मदद लेते हुए टाटा इंस्टिटूट आफ फंडामेंटल रिसर्च की स्थापना किया जिसका भविश्य में लगातार विकास किया गया और आज दुनिया में इंस्टिटूट का एक महत्वपूर्ण स्थान है 1947 में जब देश सोतंत्र हुआ तो देश के विकास की योजनाएं बननी शुरू हो गई थी अप्रेल 1948 में ततकालीन प्रधान मंत्री जोहरलाल नहरू ने भाबा के अनुरोध पर संविधान सभा में परमाणू उर्जा अधिनियम को कानून बनाने के लिए सहमती व्यक्त की जिससे भारतिये परमाणू उर्जा आयोग का कठन किया गया इसके बाद 1954 में डॉक्टर होमी जहांगीर भाबा ने मुंबई के पास ट्रामबे में परमाणू उर्जा संस्थान स्थान स्थापित किया जिसे आज हम भाबा परमाणू अनुसंधान केंद्र के नाम से जानते हैं यहां पर सन 1956 में भारत का पहला रियक्टर स्थापित किया गया जिसका नाम अपसरा रखा यह भारत के लिए विस्तेश गौरों की बात थी इस रियक्टर का डिजाइन और निर्माण होमी जहांगीर भाबा के नित्रित्तु में भारतिय विज्ञानिकों और इंजिनियरों द्वारा किया गया था 1955 में डॉक्टर होमी भाबा जेनेवा में संयुक्त राज्य संगत्वारा आयोचित शांति पूर्ण कारियों के लिए परमाणू उर्जा का उपियोग सम्मेलन में शामिल हुए वहां कनाडा ने भारत को परमाणू रियक्टर बनाने में सहयोग देने का प्रस्ताव दिया जिसके बाद कनाडा के सहयोग से सायरस पर योजना प्रारंब होई इस रियक्टर का उपियोग निट्रान भौतिकी प्राणी शास्त्र प्रसायन शास्त्र और रेडियो आइसो तौप के निर्माण में किया जाने लगा। साइरस पर योजना 1960 में पूरी की गई। डौक्टर ओफ साइन्स जैसी उपाधियों से भी विभूशित किया। 1954 में भारत के राश्ट्रपतीट ने डौक्टर भाभा को पद्म भूशन से अलंकृत किया। डौक्टर हुमी जहांगीर भाभा के मरणो परांत 12 जनवरी 1967 को प्रधान मंत्री इंदरा गांधी ने दे अटॉमिक एनरजी स्टैबलिश्मेंट ट्रॉम्बे ए ए टी टी का नाम बदल कर भाभा परमाणू अनुसंधान केंद्र बी ए आर सी कर दिया गया। तब से लेकर अब तक भारत ने परमाणू उर्जा की छेत्र में काफी सफलता देख ली है। आज देश में वर्तमान में 24 परमाणू उर्जा रियक्टरों की कुल स्थापित परमाणू उर्जा क्षमता 8181 मेगावाट है जो 2031 तक तीन गुनी हो जानी का अनुमान है। आज इस सपने को हकीकत में देखने का श्रे असधारन प्रतिभा के धनी डॉक्टर हुमी जाहंगीर भाबा को ही जाता है। जो सिर्फ सपने देखने में ही विश्वास नहीं करते थे बलकि उन्हें पूरा करने में जुड़ जाते थे। उनके अथक प्रयासों का ही परिण नाम है कि आज भारत पर्मानुष संपन्न रस्ट की श्रेणी में गिना जाता है। भारत उनके महत्वपूर्ण योगदान का सदैव रिणी रहेगा। भारत देश को सर्वस्रिष्ठ बनाने की उनकी सोच सदावंद नहीं है। हम डॉक्टर हुमी जहांगीर भाबा की जनता तथा उनकी दूर दर्शी सोच को शत शत नमन करते हैं।